हाई टेक फीचर सधरावतू नवून संसद भवना सुविधाओ थी सुसज, सांसदोंने नहीं थाई कोई तकलीफ। वडाप्रधान नरेंद्र मोधिये, तारिख 28 मेबे 2023 ना रोज नवा संसद भवननुन उदघाटन करियो छे। आ नवी संसद देशनी विविद संस्कृती ने पण रजु करशे। नवा संसद भवनमा राज्य सभा अने लोकसभानी साथे एक सन्विधान होल पण बनाववामा आव्यो छे। तेमा देशना बंधारणिये वारसानू प्रदर्शन प्रदर्शित करवामा आव्यून छे। नवी संसद मा लोकसभामा 882 सांसदों नी बेठक शमता हशे। अने राज्य सभानून कद लोकसभा करता नानून हशे। राज्य सभामा 384 सांसदों बेसी शकशे। बन्ने ग्रुहोंनून सन्युक्त सत्र लोकसभा चेमबरमा योजाशे। आ चेमबरमान एक हजार बस सो एक साथे बेसी शकशे. नवा बिल्डिंग मा सांसदों नी सुवीधा माटे खास कारजी राखवामा आवी छे. नवी संसद हाइटेक सुवीधा ओथी सज्ज. नवा संसद भवनमा वायू अने ध्वनी प्रदुशनने रोकवा माटे अनेक पगला लेवामा आव्या छे. आ संसदमा तमाम सभ्यो माटे एक विशेश पुस्तकाले डाइनिंग होल अने पार्किंग नी जग्या पन छे. आ उ हाइटेक एकविपमेंट लगाववामा आव्या छे. कोमन रूम उपरांत महिलाओ माटे लोंज, वी आईपी लोंज नी पन व्यवस्था करवामा आवी छे. आ स्पेशियल लोंज समा सांसदोंने तेमना साथिदारो, परिवारना सभ्यो अने संसदनी मुलाकाते आवता ल दरेक बेठक पर डिजीटल सिस्टम अने टच स्क्रीन. जुना संसद भवननी सरखामनिमा 9 संसदनमा लोकसभा अने राज्यय सभामा सांसदोंनी बेठक व्यवस्थामा सूधारो करवामा आव्यो छे. जुना संसदमा सांसदोंने आवा, जवामा मुश्केली पड़ती हती हवे, नवा संसद मा सांसदो कोई पण अडचन वगर आवी ने जैश कशे। आ दरमियान कोई ने कोई समस्या पण नहीं थाए। नवी संसद भवननमा सांसदो नी सुविधाओने ध्यानमा राखी ने दरेक बेठक पर डीजिटल सिस्टम अने टच स्क्रीन लगाववामा आवी छे। सांसदो आ डीजिटल सिस्टम ने तेमना मोबाईल अथवा टेबलेट थी सीधाज कनेक्ट करी शकशे। संसद भवन संकुल मा अध्यतन ओडियो, वीजिवल सिस्टम्स पन स्थापित करवामा आवी छे। संसदनी कार्यवाही शरू थता पहेला अने सत्रस्थगित थया बाद सांसदो अने कर्मचारी ओने पन तेमना द्वारा जान करवामा आवशे। जुना संसदनी जेम जा आमा पण सांसदो माटे आराम दायक डाइनिंग होल तैयार करवामा आवियो छे। आ उपरां त्वडील सांसदो माटे पण अनेक प्रकारनी सुविधाओ आपवामा आवी छे।